साथियों, देश के हेल्थ सेक्टर के अलग अलग गेप को एड्रेस करने के लिए आविश्मान भारत हेल्थ इंफ्रास्टर्टर मिशन के तीन बड़े पहलू है पहला, डाइगनिस्टिक और टीक्मेंट के लिए विश्त्रूत सुविधाओं के निर्मार से जुड़ा है में हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर खोले जा रहे हैं जहां बिमारियों को शुरुवात में ही डिटेक्ट करने की सुविधा होगी इन सेंटरों में फ्री मेडिकल कंसल्टेशन, फ्री टेस, फ्री दवा ऐसी सुविधाएं भी मिलेगी समय पर बिमारी का पता चलेगा तो बिमारियों के गंबीर होने की आशंका कम होगी गंबीर बिमारी की स्थिती में उसके इलाज के लिए 600 से अधिक जिलों में क्रिटिकल केर से जुड़े 35,000 से ज़्यादा नए बेट्स तैयार किये जाएंगे बाकी लगभग सवां सो जिलों में रेफरल की सुविधा दी जाएगी राश्ट्रिय स्तर पर इस टे लिए ट्रेइनिंग और दूसरी कैपेसिटी बिल्लिंग के लिए बारा केंद्रिय अस्पतालों में जरूरी सुविधाएं विक्सित करने पर भी काम हो रहा है इस योजना के तहट राज्जों में भी सर्जरी से जुड़े नेट्वर्क को ससक्त करने के लिए 24 बाई 7 चलने वाले 15 एमर्जंसी ओपरेशन सेंटर्स भी तयार किये जाएंगे साथियों योजना का दूसरा पहलू रोगों की जाच के लिए टेस्टिंग नेट्वर्क से जुड़ा है इस मिशन के तहट बिमारियों की जाच उनकी निगरानी कैसे हो इसके लिए जरूरी इंफ्रास्ट्रक्चर का विकास किया जाएगा देश के 730 जिलों में इंटिग्रेटेड पब्लिक हेल्स लैप्स और देश में चिजित साड़े 3000 ब्लोक्स में ब्लोक पब्लिक हेल्थ उनिट्स बनाई जाएगी पाँच रिजिनल नेश्टनल सेंटर्स पर डिसीज कंट्रोल 20 मेट्रोपोलिटिन उनिट्स और 15 बीएसल लेजबी इस नेट्वर्क को और ससक्त करेगी भावियों और भेनों इस मिशन का तीसरा पहलू महामारी से जुड़े रिसर्ट संस्तारों के विस्तार का है उनको ससक्त बनाने का है इस समय देश में 80 वारेल डागनिस्टिक और रिसर्ट लेप्स हैं इनको और बहतर बनाया जाएगा महामारियों में बायो सेप्टी लेवल तीन की लेप्स चाहिए ऐसी 15 नई लेप्स को अपरेशनल किया जाएगा इसके अलावा देश में चार नए नेशनल इंस्टिटूट और वारोलोजी और एक नेशनल इंस्टिटूट पर वन हेल्थ भी स्थापित किया जासर रहा है दक्षेन एस्टिया के लिए WHO का रिजिनल रिशर्च प्रेटफर्म भी रिशर्च के इस नेटवर्क को ससकत करेगा यानि आउश्मान भारत हेल्थ इंफ्रस्ट्रक्टर मिशन के माध्यम से देश के कोने कोने में इलाज लेकर क्रिटिकल रिशर्च तक एक पूरा एको सिस्टिम विक्सित किया जाएगा